Hello everyone, welcome to my channel. तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ पालक की बिल्कुल नई रेसिपी, जो कि गारंटी है कि आपने पहले कभी नहीं खाई होगी। तो पालक और मूंग साबुत दाल से बनी हुई ये रेसिपी अगर आप घर में बनाएंगे तो बहुत ही तारीफ़ पाएंगे। बहुत ही आसान सी रेसिपी है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमने ली इसके लिए आधा किलो पालक, जिसको हमने पहले अच्छे से धोया है और धो के इसको हमने छोटा-छोटा काट लेना है। और एक कटोरी हमने ली है मूंग साबुत दाल। और अब हम इसको कुकर में डालेंगे, पहले पालक डाल देंगे और फिर मूंग साबुत दाल भी हम इसमें डालकर हमने इनको बॉईल करना है, स्टीम देनी है हमने इनको। इसमें हम डालेंगे नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। अगर आप हल्का खाते हैं तीखा तो हल्का डालिए, और अगर मेरे जैसे चटपटा खाते हैं तो जितना मैं दिखा रही हूँ आपको इतना इतना आप भी डाल दीजिए नमक, लाल मिर्च और हल्दी। और थोड़ा सा पानी डालना, इतना पानी कि बस ये इसमें डिप हो जाए, ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना अभी हमने इसमें। और देखिए इतना पानी डालकर हमने कुकर बंद करके इसको लगवानी है कम से कम थ्री विसल्स। थ्री विसल्स लगवा के इसको टेन मिनट्स हमने लो फ्लेम पर पकाना है, क्योंकि जो मूंग साबुत दाल है वो थोड़ा गलने में टाइम लेती है। तो देखिए अब हमने कुकर खोला तो ये दाल बिल्कुल गल गई है और इसमें पानी भी बिल्कुल नहीं है। देखिए इट मीन्स कि हमारा ये जो दाल पालक है अभी तक तो रेडी है। अब हम बनाएंगे इसका बढ़िया सा तड़का। तो तड़के से ही तो पूरा टेस्ट आएगा इसमें। तो देखिए इसके लिए मैंने ये सब ले लिया है, प्याज, टमाटर, अदरक, हरी मिर्च और लहसुन तो ज़रूर डालिएगा, लहसुन का बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। तो सबसे पहला जो तड़का है वो हमने लगाया है सरसों के तेल में। तो सरसों का तेल गरम कीजिए और इसमें डालिए दो बड़ी कटी हुई प्याज। प्याज डालकर हम इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच जीरा और जो बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन ज़रूर डालिएगा, इसका बहुत बढ़िया टेस्ट आता है पालक में। अब हमने जो लहसुन जो और प्याज हैं इनको बहुत अच्छे से भून लेना है कि ये बिल्कुल ब्राउन हो जाएं। तो आपको वीडियो कैसी लग रही है, अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, क्योंकि लाइक करते हैं आप तो वीडियो आगे भी बढ़ती है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो यहीं पे लाइक कर दीजिए, फिर आप भूल जाते हैं बाद में। तो अब हमने डाल दी इसमें चार टमाटर बारीक काट कर, और टमाटर को भी हमने अच्छे से इसमें भून लेना है। तो अगर आप टमाटो प्यूरी डालते हैं उसका टेस्ट डिफरेंट आता है, और अगर टमाटर काट कर डालते हैं तो उसका टेस्ट डिफरेंट आता है। तो पालक में ना टमाटर काट के डालिएगा, इसका बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। अब हमने इसको ढक के पाँच मिनट अच्छे से गला लेना है। जब ये अच्छे से गल जाएंगे, देखिए हमने करछी चला के इनको अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि ये घुल मिल जाए पूरा मसाला जो हम बना रहे हैं इसमें।
इस तरह से देखिए अच्छे से घोल मिक्स कर लेना है, मैश कर लेना है मसाले को और जब तक घी नहीं छोड़ता अच्छे से भून लेंगे। और थोड़ी सी जो हमने ये जो जिंजर काट के रखा था पतला पतला, आधा जिंजर हम इस टाइम डाल देंगे और आधा जिंजर डालेंगे, अदरक जो है आधा वो हम दूसरे तड़के में डालेंगे। अब मसाला भुन गया तो हमने डाल दी इसमें तो सारी पालक, दाल पालक जो हमने उबाल के रखी थी वो हम इसमें डाल देंगे और इसमें हम डालेंगे अब यहाँ पे पानी। और पानी डालकर हमने इसको ढक देना है अपने इस पैन को और कम गैस, बिल्कुल स्लो गैस करके हम इसको 10 मिनट तक पकाएँगे बिल्कुल लो फ्लेम पे। अच्छे से ये दाल और पालक को मिक्स कर दीजिए पानी में और इसको हमने 10 मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाना है। बस कड़छी से अच्छे से मिक्स कीजिए और फिर हम इसको ढक देंगे। कोई भी साग अगर हम घर में बनाते हैं ना तो जब तक हम उसको लो फ्लेम पर नहीं पकाते उसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो हमेशा साग को लो फ्लेम पर पकाना चाहिए। तो उतनी देर जितनी देर ये पक रहा है तो अब हम दूसरा तड़का इसका रेडी करते हैं। ये मैंने लिया है देसी घी, क्योंकि देसी घी का फ्लेवर साग में बहुत अच्छा आएगा। अब इसमें जो अदरक हमने बचाया था लंबा कटा हुआ वो डाल देंगे, लंबी कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ी सी रेड चिली पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डालकर हम अपना तड़का तैयार करेंगे। तो लीजिए ये हमारा हो गया तड़का तैयार। इसको हमने मिक्स कर दिया अपनी दाल के ऊपर। तो 10 मिनट के बाद देखिए हमारी दाल जो है पा, दाल पालक बनकर हो गई बढ़िया सी रेडी। वाह, it's looking so so yummy. तो इसको आप एंजॉय करिए मक्की की रोटी के साथ, गर्मा गर्म पराठे के साथ। ऊपर से डालिए थोड़ा सा मक्खन घर का निकला हुआ और साथ लीजिए एक लस्सी का गिलास और मज़े कीजिए। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कीजिए और चैनल सब्सक्राइब कीजिए।